बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, I am Zainab Fatima, your science teacher. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सर आकिब ने आपको चैप्टर नंबर टू बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा दिया, that is about plants and their systems. आज के लेक्चर में हम करेंगे इस चैप्टर की Textbook exercise को सॉल्व। तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। सो स्टूडेंट्स, आपकी Textbook exercise का क्वेश्चन नंबर वन है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। आपके सामने स्टेटमेंट गिवन है और हर स्टेटमेंट के साथ आपको चार ऑप्शंस दी गई हैं। आपने बेस्ट ऑप्शन का इंतखाब करना है जो कि आपकी स्टेटमेंट के साथ सूट कर रही हो। आइए देखते हैं कि फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी क्या है। Statement number one is what part of the plant absorbs water. Plant का मतलब पौधे का कौन सा ऐसा हिस्सा है जो कि पानी को एब्जॉर्ब करता है। हमारे पास ऑप्शंस हैं, option A flower, option B is a leaf, option C is root and option D is stem. आपको पता है कि पौधे के दो हिस्से होते हैं, एक हिस्सा होता है मिट्टी से ऊपर वाला जिसको हम कहते हैं शूट, और दूसरा हिस्सा होता है मिट्टी से नीचे जिसको हम कहते हैं रूट्स। ये जो रूट्स हैं इनका मिट्टी के नीचे होने का यही मकसद है कि जो भी सॉइल के अंदर मॉइस्चर मौजूद है वो उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लें और बाकी प्लांट तक, मतलब the upper portion of the plant, वहां तक वो पानी को पहुंचा सके। आपको पता है कि पानी और खाना एक प्लांट के अंदर ट्रांसपोर्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट है। पानी की ट्रांसपोर्टेशन होती है from the roots towards the upper parts of the plant, जबकि जो खाने की सिंथेसिस है वो होती है लीव्स के अंदर और वो ट्रांसपोर्ट होता है from the upper portion of the plant to the roots. तो आपको पता चल गया कि हमारा जो प्लांट का हिस्सा है जिसमें पानी एब्जॉर्ब करना होता है, these are our roots, which is option C. तो आप ऑप्शन सी को करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे for statement number one. Moving towards the next statement. The next statement is, what does the stem of a plant do? एक प्लांट में जो स्टेम होता है, मतलब जो एक तना होता है हमारे पौधे का, उसका क्या काम है? आइए पहले हम ऑप्शंस को रीड करते हैं। Option A is it absorb minerals. ये जो स्टेम है ये मिनरल्स को एब्जॉर्ब करता है। Option B is it carries food up to the leaves. ये खाने को हमारे लीव्स तक पहुंचाता है। Option C is it makes seeds. ये सीड्स प्रोड्यूस करता है। And option D is it supports the plant above the ground. ये जो प्लांट का ऊपर वाला हिस्सा होता है, the part of the plant that is above the soil, हमारा स्टेम जो है उसको सपोर्ट देता है। तो आपको पता होना चाहिए कि जो भी प्लांट है उसका स्टेम जो है वो सपोर्ट देता है। बेसिकली जो उसका फंक्शन है वो यही है कि जो प्लांट का हमारा स्ट्रक्चर है वो मेंटेन रहे। तो ऑप्शन डी हमारी करेक्ट ऑप्शन होगी। इसके अलावा एब्जॉर्ब मिनरल्स, आपको पता है कि रूट्स जो हैं वो पानी को एब्जॉर्ब करती हैं फ्रॉम द सॉइल और इस पानी के अंदर डिसॉल्व्ड मिनरल्स होते हैं। इसका मतलब कि मिनरल्स को एब्जॉर्ब करने का काम स्टेम नहीं करता बल्कि रूट्स करती हैं। It carries food up to the leaves, ये कैरी करता है फूड को भी और पानी को भी, मगर यहाँ जो बात लिखी है up to the leaves, that is wrong, क्योंकि लीव्स के अंदर ही तो खाना प्रोड्यूस होता है। जब वो लीव्स के अंदर प्रोड्यूस होता है तो इसको कैरी किया जाता है to the downward direction, in the downward direction towards the lower parts of the plant. Then we have the production of seeds. Seeds की प्रोडक्शन होती है फ्लावर्स के अंदर। तो आपको पता चल गया that option A, B, C are incorrect. हमारी करेक्ट ऑप्शन होगी option D, which is saying कि हमारे स्टेम का जो फंक्शन होता है that is to give support to our plant. मुझे उम्मीद है कि आप मेरे साथ साथ करेक्ट ऑप्शंस को मार्क कर रहे हैं। Now we are moving towards statement number 3. So the statement number 3 is which of the following is not a plant organ? हमारे पास जो ऑप्शंस गिवन हैं इनमें से हमने डिसाइड करना है कि कौन सी ऑप्शन है जो कि प्लांट का ऑर्गन कंसिडर नहीं की जाती। Option A is a flower, option B is pollen, option C is root and option D is a stem. आपको पता है कि प्लांट के अंदर जो दो मेजर जगह हैं या पार्ट्स हैं, these are the upper portion and the lower portion. नीचे वाला पोर्शन होता है रूट्स का, जिसका एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है, तो ये है a part of a plant. Then we have stem. Stem is also a very major part of our plant. आपको पता है कि फ्लावर जो है अगर प्रेजेंट होगा किसी प्लांट में तो वो उसका ऑर्गन कंसिडर किया जाता है, मगर पोलन ग्रेन्स जो है ये ऑर्गन नहीं होते प्लांट का, ये प्रोड्यूस होते हैं एक ऑर्गन के अंदर which is our flower. Flower के अंदर ये पोलन ग्रेन्स जो है, सीड्स जो है, ये फॉर्म होते हैं और इनका काम होता है रिप्रोडक्शन का या फिर to begin with variety in the generation of flowers. ये जो पोलन ग्रेन्स हैं ये एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर में ट्रांसफर होते हैं, इस तरह वैरायटी आती है कलर में, शेप में और रिप्रोडक्शन का प्रोसेस होता है। इसका मतलब that stem, root and flower are organs of a plant, but pollen is not considered an organ. इसीलिए आप करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे option B for statement number 3. We are now moving towards statement 4. Statement 4 is what are vascular bundles made of? Vascular bundles किन चीजों के साथ मिलके बनते हैं? Option A is phloem only, ये सिर्फ फ्लोएम से बनते हैं। Option B is xylem only, ये सिर्फ जाइलम से बनते हैं। Option C says xylem and phloem. ये जाइलम और फ्लोएम को मिला के बनते हैं। And option D is neither xylem nor phloem. ना ही ये जाइलम टिश्यू से बने होते हैं, ना ही ये फ्लोएम टिश्यू से बने होते हैं। तो आपको पता है कि वैस्कुलर बंडल दो तरह के टिश्यूज से मिलके बनते हैं। Number one is the xylem tissue जो कि पानी को ट्रांसपोर्ट कराता है from the roots to the upper parts of the plant, और दूसरा है फ्लोएम टिश्यू जो कि ट्रांसपोर्ट करता है फूड को, मतलब ग्लूकोज को, from the leaves to the lower parts या फिर to the other parts of the plant. तो वैस्कुलर बंडल्स मिलके बनते हैं विद जाइलम एंड फ्लोएम। तो हमारी करेक्ट ऑप्शन होगी option C that says xylem and phloem. We are only left with one multiple choice question, that is the job of root hair is, root hair का क्या काम होता है, क्या फंक्शन होता है? Option A is it increase the area of roots. Option B is it keeps the roots warm. Option C is it protects the roots from damage. And option D is it provides them with food. मतलब ये रूट्स को खाना फराहम करती हैं। आपको पता है कि रूट हेयर मौजूद होते हैं हमारे रूट्स के ऊपर। अब ये जो हेयर है ये बिल्कुल वैसे होता है जैसे हमारे स्किन के ऊपर मौजूद होते हैं छोटे-छोटे से बाल, बिल्कुल उसी तरीके के बाल मौजूद होते हैं प्लांट की रूट्स के ऊपर। इनका मकसद होता है सरफेस एरिया को बढ़ाना। वाई? बिकॉज रूट्स का काम है या फंक्शन है to absorb the minerals from the soil, इसीलिए उनका सरफेस एरिया ज्यादा होना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब that the correct option for the last multiple choice question will be option A that says that root hair increases the area of roots. मुझे उम्मीद है कि आपने मेरे साथ साथ तमाम करेक्ट ऑप्शंस को मार्क किया। अगर आपसे कोई ऑप्शन मार्क करने वाली रह गई हो तो अभी इस वीडियो को पॉज कीजिए, जाइए अपनी Textbook exercise पे तमाम करेक्ट ऑप्शंस को मार्क कीजिए और जल्दी से वापस आइए। Well done students, now we can start with question number 2. So question number 2 is true or false. हमारे पास statements given हैं and we have to decide that if this statement is right or is this statement wrong. मैं right के लिए use करूंगी the symbol tick और मैं false मतलब गलत statement के लिए use करूंगी the symbol cross. तो आइए देखते हैं कि पहला true or false statement हमारा क्या है। The first statement is an organism is something that is able to survive on its own. एक organism को अगर define किया जाए तो organism एक ऐसे living thing को कहते हैं या फिर ऐसी चीज को कहते हैं जो कि खुद से survive कर सके। अब ये statement बिल्कुल correct है क्योंकि organisms वही होते हैं जो कि खुद survive कर सके। That means that this statement is absolutely correct. आप इसके सामने लिखेंगे true या फिर you can use the symbol tick.
Moving towards the next statement, xylem tissue carries water and minerals from the leaves to the roots of a plant. Xylem tissue जो है वो कैरी करता है वाटर को और मिनरल्स को। यहाँ तक तो बात ठीक है, मगर आगे लिखा है from the leaves to the roots of a plant. ये वाटर और मिनरल्स हमारे लीव्स में से लेके जाता है towards the roots. That is wrong, क्योंकि रूट्स का काम है पानी और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करना, और रूट्स जब एब्जॉर्ब कर लेती हैं पानी को तो जाइलम इस पानी को ट्रांसपोर्ट करवाता है टुवर्ड्स द अपर पोर्शन, मतलब टुवर्ड्स द लीव्स। इसका मतलब because of this part of the statement हमारी ये पूरी स्टेटमेंट होगी गलत and you will use the symbol cross which is for false. Moving towards statement number 3. Statement 3 is phloem is dead tissue, xylem is a living tissue. Phloem जो होता है वो एक डेड टिश्यू होता है और जाइलम जो है वो एक लिविंग टिश्यू है। दिस स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट क्योंकि फ्लोएम और जाइलम दोनों ही लिविंग टिश्यूज हैं। ये एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में मौजूद हैं, मतलब प्लांट्स में। प्लांट्स को हम कंसिडर करते हैं as living organisms that can make their own food. अगर तो ये डेड टिश्यू होते तो कभी भी ये ट्रांसपोर्टेशन का काम ना कर सकते। So statement number 3 is incorrect. You will write false और cross in front of statement number 3. Moving towards the next statement, which is statement number 4, it says sugar solution can go up and down via phloem at the same time. Sugar solution ऊपर और नीचे ट्रांसपोर्ट कर सकता है एक प्लांट के अंदर। अब ऊपर नीचे ट्रांसपोर्ट करने के लिए उसके पास एक ही पैसेज है। वो कह रहे हैं that it can transport at the same time through the phloem. वो ऊपर भी जा सकता है और वो नीचे भी आ सकता है। दैट इज एक्चुअली करेक्ट। वैसे तो ज्यादातर ये होता है कि जहां से फूड बन रहा है, मतलब सोर्स से ये डायरेक्शन होगी towards the other parts of the plant, मतलब फ्रॉम अप टू डाउन। मगर ये काम ऑपोजिट भी हो सकता है, मतलब दोनों डायरेक्शंस में ट्रांसपोर्ट होना मुमकिन है। इसीलिए हम इस स्टेटमेंट को लिखेंगे true. We will use the symbol tick. The last statement we have is a growing plant root tip is protected by a root cap. आपने इस चैप्टर में रूट का स्ट्रक्चर पढ़ा और आपको पता चला कि रूट के सामने एक कैप मौजूद होता है। उस कैप का क्या फंक्शन था आपने ये भी समझा। इस कैप का फंक्शन होता है to protect the growing root. अब जो ग्रोइंग रूट है वो बहुत नाजुक सी होती है, पतली सी होती है। अगर उसने ग्रो करना है तो उसने सॉइल में अपनी जगह बनानी है। अब आपको पता है कि जगह बनाने के लिए उसकी जो टिप है उसका स्ट्रॉन्ग होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो हमारा रूट कैप होता है वो स्ट्रॉन्ग करता है हमारे रूट की टिप को। So statement number 5 is absolutely correct. आप इसके सामने लिखेंगे ट्रू और you can use the symbol tick.
इसके साथ ही we are done with question number 2. आज के लेक्चर में हमने आपके चैप्टर 2 का क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व किया। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में to solve the rest of your Textbook exercise. तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।